आइटम है उसमें पाँच परसेंट का कैश डिस्काउंट दिया जा रहा है, मार्क प्राइस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। फिर एक एडिशनल सीजन्स डिस्काउंट भी दिया जा रहा है और उसके बाद वो आइटम सोल्ड हो रहा है बीस हज़ार नौ सौ रुपये में। बताना है कि सीजनल डिस्काउंट जो है वो कितना है। देखो कितना आसान है, पच्चीस हज़ार से शुरू कर लो। पच्चीस हज़ार शुरू करके पहले तो इसको पाँच परसेंट का डिस्काउंट दे दो। दस परसेंट कितना होगा पच्चीस सौ, पाँच परसेंट कितना होगा ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी यानी बारह सौ पचास। आपका वैल्यू क्या बचेगा यहाँ twenty three thousand seven hundred and fifty. अब बेचा कितने में फाइनली, एक सीजनल डिस्काउंट देके वो डी परसेंट मैंने लिख दिया, वो सीजनल डिस्काउंट देके इसको बीस हज़ार नौ सौ रुपये में बेचा गया है। ठीक है, अब मुझे इसका परसेंटेज मालूम करना है कि ये परसेंटेज जो है कितना होने वाला है। तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, आप ऐसा कर लो कि इसको सॉल्व करते हैं। देखो दस परसेंट तो नहीं है, क्योंकि अगर आप इसका दस परसेंट निकालते हो तो आप two thousand three hundred seventy five minus करोगे और टू थाउजेंड अगर माइनस हो रहा है तो ट्वेंटी वन थाउजेंड समथिंग आएगा, यहाँ ट्वेंटी थाउजेंड समथिंग है। तो इसका मतलब सर ये हो गया कि ये ऑप्शन गलत है, ये तो गलत ही है, दस गलत हो गया तो नौ तो अपने आप गलत हो गया, मुझे दस से ज़्यादा कम करना है। अब सवाल उठा कि क्या, तो अब मैं कहूँगा टेंशन मत लो। देखो तेईस सौ पचहत्तर अगर आपने कम किए इसमें से जो वैल्यू आपको दी हुई है, तो आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि जो वैल्यू यहाँ पर दी हुई है वहाँ तक मुझे पहुँचने के लिए मुझे कितना और चाहिए, ये मेरा सवाल है। ठीक है, तो आप कहोगे कोई दिक्कत नहीं है, मैं ज़रा देखता हूँ, इसको इसमें जोड़ो ज़रा, इसको अगर आप इसमें जोड़ते हो तो आपको मिलेगा तेईस हज़ार दो सौ पचहत्तर। ठीक है, तो देखिए यहाँ से अगर मुझे यहाँ आना है, ये दो सौ पचहत्तर है, ये आपका सात सौ पचास है। ठीक है, तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि मुझे फोर हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव जो है यहाँ पर लगाना पड़ेगा। फोर हंड्रेड मुझे सेवेंटी फाइव यहाँ पर और लगाना पड़ेगा, तब मैं यहाँ पहुँचूंगा। अब जो फोर सेवेंटी फाइव है, इसका मतलब इसमें मुझे फोर सेवेंटी फाइव और माइनस करना पड़ेगा। अब फोर सेवेंटी फाइव जो है ना वो साफ साफ दिख रहा है सर कितना है, दो परसेंट है, क्योंकि एक परसेंट जो होता है ना वो टू थर्टी सेवन पॉइंट फाइव है, उसकी भी इतनी ज़रूरत कहाँ थी। जहाँ आपको पता लगा कि एक परसेंट से ज़्यादा की ज़रूरत है, बस हो गया दो परसेंट, क्योंकि एक परसेंट कितना है टू थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो बस आपको रफली अगर ऑब्जर्व आपने कर लिया, ये नंबर देखे कि मुझे चार सौ और चाहिए, तो इतना बहुत है मार्क करने के लिए कि मेरा आंसर ट्वेल्व परसेंट ही हो सकता है और कुछ भी नहीं हो सकता इसमें। सो।